हाय गाइस, मैं हूं मीरा सिंह और आप देख रहे हैं Meera Singh makeover channel. स्वागत है आपका Meera Singh makeover चैनल में।
हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आपका Meera Singh makeover चैनल में। और आज मैं लेके आई हूँ बहुत प्यारा सा black and golden smoky eye makeup look. आप देख सकते हैं। तो आज black and golden smoky eye makeup look सीखने वाले हम। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना देरी किए। Let's go.
तो गाइस, आज मैं बहुत प्यारा सा आई मेकअप लेके आई हूँ। मैं black and golden smoky eye makeup लेके आई हूँ और ये आप किसी भी आउटफिट के साथ जाता है और ये बहुत प्यारा लगता है। अगेन मैं फर्स्ट कर रही हूँ अपनी आईब्रोज फिल और फिलर के लिए मैंने लिया है स्विस ब्यूटी का आई फिलर। ये स्विस ब्यूटी का eye liner and eye filler gel है। ये टू इन वन है। ये बहुत अच्छा है। इसका जो ये कलर है ये ना तो बहुत ब्लैक है और ना बहुत ब्राउन है ना बहुत लाइट है, मीडियम है, तो अच्छा है, ले सकते हैं आप। तो आपको जेल लाइनर भी साथ में मिल जाएगा। और गाइस आईब्रोज बहुत अच्छे से फिल करनी है क्योंकि आईब्रोज अगर अच्छे से फिल नहीं होगी तो आपका आई मेकअप बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। क्योंकि आईब्रोज क्या है, कम होती है, किसी की ज़्यादा होती है, किसी की तो नेचुरली बहुत अच्छी होती है, किसी की होती नहीं है, जैसे मेरी तो नहीं है तो मुझे एक आर्टिफिशियल सी पॉइंटेड बनानी पड़ती है क्योंकि मेरी थोड़ी सी हुडेड आईज है। अगर मैं पॉइंटेड नहीं बनाऊंगी तो मेरा जो आई लिड है वो बड़ा नहीं लगेगा, तो उस पर मेरा बहुत अच्छा मेकअप आई का नहीं लगेगा। तो ये गाइज बहुत ज़रूरी है, आईब्रोज फिल करना आपको आना चाहिए कि आप कितने तरह की आईब्रोज होती हैं, फ्लैट होती हैं, पॉइंटेड होती हैं, राउंड होती हैं, तो ये बहुत ज़रूरी है। अगेन मैंने लिया स्विस ब्यूटी का कंसीलर और देख सकते हैं मैं कंसील कर रही हूँ अपने आईलिड को। और जब भी मैं आईलिड पे कंसीलर लगाती हूँ मेकअप से पहले तो हमेशा एक फ्लैट ब्रश लेके मैं एक लाइन ड्रॉ करती हूँ, आप देख सकते हैं। और ये लाइन ड्रॉ मैं नीचे एंड ऊपर दोनों करती हूँ। क्यों? क्योंकि मेरी आईब्रोज इन्हेंस करके दिखती हैं। तो अगर आप आई मेकअप करते हो और अगर आईब्रोज आपकी इन्हेंस करके दिखती हैं तो ये बहुत ज़रूरी है। उससे क्या होता है, आपका पूरा आई मेकअप बहुत अच्छा लगता है और आईब्रोज जब आपकी इन्हेंस करके दिखती हैं तो आई मेकअप वैसे ही बहुत अच्छा लगने लग जाता है। तो ये बहुत ज़रूरी है। कुछ लोग क्या करते हैं कि ओनली सिर्फ आईलिड पे कंसीलर लगा और आई मेकअप शुरू कर दिया, ठीक है वो भी, लेकिन अगर आप ऐसे करेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा इन्हेंस करके दिखेगा, तो वो ज़्यादा अच्छा लगेगा। अगर आप देख सकते हैं मैं पूरा लिड पे कंसीलर दे रही हूँ और मैंने ब्रश की सहायता से ही दिया है। अगेन उसके बाद मैं ब्लेंड करने वाली हूँ एक ब्यूटी ब्लेंडर से। और गाइस जो लोग भी मेरे चैनल पर नए हैं, जो लोग भी मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक कर दीजिएगा and hit the bell icon की जो भी मैं वीडियो डालूँ उसका Notification सबसे पहले आपको मिले। तो आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से ब्यूटी ब्लेंडर जैसे कर लिया, ब्लेंड इस पे लगा लिया मैंने लूज़ पाउडर। जो भी लूज़ पाउडर आपके पास आप वो लगा लीजिएगा, नहीं भी लगाएंगे तो चलेगा, लेकिन अगर आप लगा लेते हैं तो बहुत अच्छी बात। उससे क्या होता है कि आप जो भी कलर डिपॉजिट करेंगे वो बहुत अच्छे से होगा और जो आपका ब्रश है वो बहुत अच्छे से मूव करेगा। तो आप देख सकते हैं मैंने बिल्कुल ब्लेंड कर लिया। अगेन मैं ये मैक की पैलेट है बड़ी, इसमें से मैंने लिया है लाइट शेड, आप देख सकते हैं लाइट पीच शेड है और मैं कर रही हूँ अपनी आईलिड पे पीच शेड दे रही हूँ। और गाइस जब भी आप कलर उठाते हैं ना, हमेशा पहले ब्रश में लाइट कलर उठाइएगा, कभी भी ज़्यादा सा कलर मत उठाइएगा, क्योंकि अगर आप ज़्यादा सा कलर आप ले लेंगे तो आपको ब्लेंड करने में मुश्किल हो जाएगी।
हमेशा पहले लाइट उठाइए, उसके बाद अगेन डार्क अगेन डार्क, जितना आपको डार्क लेना आप ले सकते हैं, लेकिन हमेशा पहले लाइट लगाइएगा। तो देखिए मैंने पूरी आईलिड पे दे दिया है एक बहुत लाइट सा पीच कलर, आप देख सकते हैं। और जैसे अगर आप पूरी आईलिड पे दे देते हैं उसके बाद फिर अगेन आप शुरू करते हैं मेकअप, तो मेकअप थोड़ा अलग से होता है और अच्छा लगता है। अगेन फिर मैंने उसके उसी का थोड़ा सा डार्क कलर उठाया और मैं दे रही हूँ अपनी क्रीज एरिया पे, आप देख सकते हैं। क्रीज एरिया पे हमेशा देख सकते हैं आपको ब्रश आपको आ, कैसे मूव करना है, anti clockwise and clockwise देख सकते हैं आप, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट, आप, आप ऐसी आ, आपको राउंड राउंड मोशन में ही घुमाना है, आप देख सकते हैं। और इसके लिए ये फ्लफी ब्रश होना चाहिए मीडियम साइज का, आप देख सकते हैं। थोड़ा सा अगेन मैंने हल्का सा ब्लैक कलर उठाया, बहुत लाइट सा ब्लैक उठाया जिसे मैं अपनी क्रीज एरिया पे दे रही हूँ। पहले मैंने लाइट पीस दिया, then dark piece दिया, अगेन मैं हल्का सा ब्लैक उठाया और इतना हल्का उठाया, आप देख सकते हैं कितना हल्का उठाया है, अगेन दे रही हूँ। और उसके बाद अगेन फिर मैं ब्लैक कलर फिर ले रही हूँ और ये ब्लैक कलर अगेन मैं ज़्यादा सा उठा के देने वाली हूँ अपने आउटर कॉर्नर पे, आप देख सकते हैं। और ये भी मैंने फ्लफी ब्रश से उठाया, क्यों? क्योंकि आप इसे थोड़ा सा फ्लैट ब्रश से भी उठा सकते हैं, पर फ्लफी ब्रश से मैंने इसलिए उठाया क्योंकि ये ब्लेंडिंग होने में बहुत हेल्पफुल रहता है फ्लफी ब्रश, इससे बहुत अच्छी सी ब्लेंडिंग हो जाती है। तो आप देख सकते हैं मैं आउटर कॉर्नर में ब्लैक दे रही हूँ और कैसे ब्लैक दे रही हूँ, मैं पहले थोड़ा सा उठा रही हूँ, फिर अगेन थोड़ा सा उठा रही हूँ, फिर अगेन थोड़ा उठा रही हूँ, एकदम से ज़्यादा सा नहीं उठा रहा हूँ। और ब्लैक कलर तो आपको वैसे भी एकदम से ज़्यादा नहीं उठाना है क्योंकि वो एकदम से ज़्यादा होता तो बहुत सारा आ जाएगा और बहुत ज़्यादा ब्लैक ब्लैक लगेगा। तो आप देख सकते हैं अगेन मैं जो आउटर कॉर्नर पे ब्लैक कलर दे रही हूँ, जो उसी का मैं आगे भी थोड़ा सा ब्रशेस अपना मूव कर दे रही हूँ। आप देख सकते हैं आगे के लिए मैं स्पेशल ब्लैक कलर नहीं उठा रही हूँ, जो मैंने आउटर कॉर्नर पर उठाया उसी में जितना भी है हमारे पास कलर उस ब्रश में लगा हुआ है वो मैंने आगे भी मूव कर दिया। अगेन सेम पैलेट से मैंने उठाया गोल्डन कलर और मैं आगे इनर कॉर्नर पे देने वाली हूँ गोल्डन, आप देख सकते हैं। तो गोल्डन लगते ही देखिए ये कितना प्यारा लग रहा है। तो ब्लैक एंड गोल्डन भी स्मोकी आई मेकअप बहुत अच्छा लगता है, आप देख सकते हैं। तो इनर कॉर्नर पे मैं गोल्डन दे रही हूँ और इसको भी मैं बहुत अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। गाइस देखिए जब भी आप आई मेकअप करते हैं ना, आपको टाइम लेके करना है, चाहे कितना भी टाइम लग जाए, आपको आई मेकअप टाइम लेके करना है, क्योंकि आई मेकअप में अगर ब्लेंडिंग अच्छी नहीं करेंगे तो आपका आई मेकअप अच्छा नहीं लगेगा। वो अलग से जो हार्श लाइन दिखती हैं वो बहुत गंदी लगती हैं। लगा आपने गोल्डन लगा दिया, अलग से गोल्डन की एक लाइन दिख रही है, ब्लैक की अलग दिख रही है, ऊपर क्रीज एरिया की अलग, वो बहुत अच्छी नहीं लगती है। आपको जब भी आई मेकअप करना पेशेंस के साथ करना, टाइम लेके करना और दोनों तीनों जितने भी आप कलर डिपॉजिट करते हैं उनको आपस में आपको मर्ज करना है। आप देख सकते हैं कि मैं इनको कैसे मर्ज कर रही हूँ। आप देख सकते हैं आउटर कॉर्नर पे भी मैं ब्लैक लेके और मैं गोल्डन के साथ मर्ज कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। क्यों? क्योंकि एक जो बीच में लाइन क्रिएट होगी वो लाइन जो दिखेगी वो अच्छी नहीं लगेगी। तो आपको अगेन हल्का हल्का सा कलर उठाना है, बहुत लाइट कलर पिक करके और आपको दोनों को आपस में मर्ज करना है, आप देख सकते हैं, क्योंकि मर्जिंग बहुत ज़रूरी है। आप देख सकते हैं मेरे को ही मर्ज करने में कितना टाइम लग रहा है। चलो ये तो वीडियो है, लेकिन अगर आप रियल में भी करते हैं, किसी क्लाइंट का करते हैं या अपने ऊपर करते हैं, तो आपको बहुत अच्छे से मर्ज करना है।
अगेन आप देख सकते हैं, अगेन मैंने थोड़ा सा और गोल्डन उठाया है और फिर मैं आगे थोड़ा सा और डिपॉजिट कर रही हूँ, आप देख सकते हैं, क्योंकि मैंने लाइट उठाया था। अगेन मुझे लगा मुझे थोड़ी और ज़रूरत है, थोड़ा सा और उठाया। अगेन थोड़ा सा मैंने और ब्लैक उठाया एंड उसको मैं, उम, आउटर कॉर्नर से लेके आप देख सकते हैं क्रीज एरिया तक मर्ज कर रही हूँ अच्छे से, जिससे कि जब दोनों आपस में मर्ज हो जाए तो वो बहुत अच्छे लगे। आप देख सकते हैं। अगेन मैं बोन एरिया पे दे रही हूँ सिल्वर कलर, आप देख सकते हैं। और ये सिल्वर कलर जो है ये भी थोड़ा शिमर है, क्योंकि मैंने जो गोल्डन कलर अपनी आई पे दिया वो शिमर दिया है, तो मैं मैट नहीं दे रही हूँ, तो शिमर ही दे रही हूँ, आप देख सकते हैं, जिससे कि बोन एरिया थोड़ा इन्हेंस करके दिखे और अच्छा लगे। अगेन उसके बाद मैंने उठाया है लाइनर और ये है पॉप का लाइनर। आपके पास जो है आप वो ले सकते हैं। मेरे को ये पसंद है क्योंकि इसका ब्रश बहुत अच्छा है, बहुत ही पतला और बहुत अच्छे से लगता है। देखिए गाइस एक बात और है, मैं लगा रही हूँ लाइनर और आप चाहे तो इसमें नॉर्मल जो है स्मोकी आई के साथ आप स्मच वाला लाइनर भी लगा सकते हैं। स्मच वाला लाइनर कैसे लगाते हैं मैंने अपनी वीडियो में दे रखा है, मैंने बहुत सारी वीडियोस डाली हुई है आई मेकअप की, तो आप जाके विजिट करिए और देखिए वहाँ पे कि आई पे स्मच लाइनर कैसे लगाते हैं। तो ये मैंने लाइनर दिया है और लाइनर मैंने बिल्कुल भी आज विंग नहीं दिया है, सिर्फ नॉर्मल लाइनर दिया है। अगेन ये है नायका का काजल और नायका का काजल मैं दे रही हूँ अपनी वाटर लाइन पे और सिर्फ वाटर लाइन पे ही काजल दे रही हूँ। आज मैं बहुत मोटा काजल नहीं दे रही हूँ, मैं फैला नहीं रही हूँ, ओनली सिर्फ वाटर लाइन पे लगा रही हूँ। और आप काजल की जगह जेल लाइनर भी दे सकते हैं, लेकिन अगर आप का, इसमें काजल देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि अगेन क्या है कि मेरे को बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, क्योंकि हम प्यारा से स्मोकी कर रहे हैं तो बहुत नहीं लगाएंगे। और काजल को अच्छे से डिपॉजिट करने के बाद उसके बाद अगेन मैंने उठाया है, देखिए एक बहुत छोटा सा फ्लफी ब्रश, और फ्लफी ब्रश लेके मैं इसको कर रही हूँ स्मच। तो स्मच करने से क्या होता है, जो भी आपका काजल लगा है ना तो उसे आप स्मच करेंगे तो नीचे एक स्मोकी लुक आएगा। और अगेन जो मैंने गोल्डन अपने आई पे दिया है उस गोल्डन को मैंने पिक किया है और उस गोल्डन के साथ मैं काजल के साथ इसको मर्ज कर दूंगी ब्लैक काजल के साथ। तो ये एक बहुत प्यारा सा आप देख सकते हैं स्मोकी लुक देने लग जाएगा नीचे, क्योंकि अगर आप स्मोकी आई ब्लैक या गोल्डन कर रहे हैं या पूरी ब्लैक कर रहे हैं या ब्राउन ब्लैक कर रहे हैं, तो अगर नीचे आप उसके साथ ब्लैक के साथ थोड़ा भी स्मच करके अगर आप लगाएंगे तो वो बहुत अच्छा सा स्मोकी लुक देता है। वो एक काजल नहीं हो जाता है, एक स्मोकी काजल हो जाता है। अगेन मैंने लगाई आई लैश और ये आई लैश है मेरी पैक की और ये मुझे बहुत पसंद है क्योंकि इनकी डेंटिसी बहुत अच्छी है, ये बहुत अच्छी लगती है। अगेन मैंने उठाया है देखिए मस्कारा, मस्कारे को बहुत अच्छे से लगाना है। ये मस्कारा नायका का है और आप चाहे तो कोई भी ले सकते हैं। और मस्कारा लोअर लैश पे बहुत अच्छे से लगाना है गाइस, क्योंकि क्या होता है कि लोअर लैश पे हमारी लैशेस नहीं लगी होती तो उस पर बहुत अच्छे से देना है एंड अपर लैश पे भी देना है, जिससे कि दोनों आई लैश आपस में मर्ज हो जाए और रियल और फेक लैश अलग अलग ना दिखे। तो मस्कारा को बहुत अच्छे से अप्लाई करना है। आप देख सकते हैं मैं कितने अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ।
और उसके बाद आप देख सकते हैं ये आई मेकअप लुक कितना प्यारा लग रहा है, आप देखिए। और गाइज ये है फाइनली गोल्डन है black smoky eye makeup look. Guys अगर आज का वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक कर दीजिएगा। एंड इसका सेकंड पार्ट फुल मेकअप के साथ मैं लेके आऊँगी। ये फर्स्ट पार्ट था, तो वेट करिए सेकंड पार्ट के लिए एंड देखते रहिए एंड सीखते रहिए। मिलती हूँ सेकंड पार्ट में नेक्स्ट ट्यूटोरियल लेके, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।